नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज की हमारी रोचक कहानी है, समय पर बोलना ज़रूरी होता है। दोस्तों, समय पर सही समय पर अपनी आवाज़ उठाना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर हम कुछ देख रहे हैं और हम उसके बारे में नहीं बोलते हैं समय पर तो हो सकता है कि उसकी सज़ा किसी निर्दोष को मिले या हमें भी मिले। तो ऐसे समय में हमें अपनी आवाज़ उठानी चाहिए और सही समय पर हमें बोलना चाहिए। तो उसी पर ये एक रोचक कहानी है, जिससे हमें सबक मिलता है कि हमें सही समय पर सच बोलकर अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, सुनते हैं आज की कहानी, समय पर बोलना ज़रूरी होता है। एक बार एक राजा दरबार में न्याय कर रहा था। उसके सामने दो फरियादी खड़े थे जो न्याय मांगने दरबार में आए थे। राजा ने उन्हें अपना अपना पक्ष रखने को कहा। दोनों ने बारी बारी से अपना पक्ष रखा। जब पहले व्यक्ति ने अपना पक्ष रखा, तब राजा अपने छोटे बेटे के साथ खेलने में व्यस्त थे। उनका ध्यान कम था। जब दूसरे ने अपना पक्ष रखा तो राजा ने पूरी बात ध्यान से सुनी और उसके हिसाब से राजा ने अपना फैसला दूसरे फरियादी के हक में सुनाया, जिसे सुन सभी दरबारी स्तब्ध रह गए, क्योंकि सभी को पहला व्यक्ति निर्दोष लग रहा था, पर राजा के सामने सच बोलने की हिम्मत किसी की भी नहीं थी। इस बात को दो दिन बीत गए। बिना किसी कारण के पहला फरियादी सजा काट रहा था। जब इस बात के बारे में उस व्यक्ति के घर में बेटे को पता चला तो उसने दरबार में आना तय किया। अगले दिन पहले व्यक्ति के बेटे ने दरबार में प्रवेश किया और उससे पूछा गया कि वो क्यों आया है। तब उसने राजा से कहा, हे राजन, मैं आपसे एक न्याय चाहता हूँ। राजा ने कहा, कैसा न्याय? तब उसने कहा, एक राज्य है जहाँ मेरे पिता अपनी फरियाद लेकर गए थे और उन्होंने अपना पक्ष रखा, लेकिन राजा उनकी बात सुनते वक्त सो गया और जब उठा तो राजा ने दूसरे व्यक्ति की बात पूरी सुनी और उसी के हक में फैसला सुना दिया। हे राजन, अब बताइए कि क्या यह फैसला सही है और ऐसे समय फरियादी और दरबारी को क्या करना चाहिए? तब राजा ने उत्तर दिया, फैसला बिल्कुल सही नहीं है और ऐसे वक्त में दरबारी और फरियादी दोनों को राजा को सही बात बोलनी चाहिए, क्योंकि फरियादी का बिना बात के दंड सहना पाप है और दरबारी भी न्याय का हिस्सा है। राजा कोई भगवान नहीं है, उससे भी गलती हो सकती है। ऐसे में दरबारी को राजा को अपना दृष्टिकोण देने का पूरा हक है, क्योंकि किसी भी न्याय पर पूरे राज्य की प्रतिष्ठा निर्भर करती है। यह सुनकर सभी दरबारी का सर लज्जा से झुक गया। राजा की बात खत्म होने पर फरियादी के बेटे ने राजा से कहा, हे राजन, वह राजा आप हैं, आप ही ने मेरे पिता को सजा दी है। जब वे अपना पक्ष आपके सामने रख रहे थे, आप अपने पुत्र के साथ खेलने में व्यस्त थे और इस कारण आपने बात पूरी नहीं सुनी। उसके सामने बोलने की हिम्मत किसी की नहीं थी, जिसके परिणाम स्वरूप पिछले दो दिन से मेरे पिता सजा भोग रहे हैं। राजा ने यह बात सुनकर अपना न्याय बदला और दरबारियों को फटकारा। इसके साथ ही राजा ने सत्य बोलने वाले उस फरियादी के पुत्र का अभिनंदन किया और उसे धन्यवाद दिया।
उसके कारण आज राजा और दरबारी दोनों को बहुत महत्वपूर्ण सबक मिला, जिसके पारितोष के रूप में राजा ने उस सत्यवादी को राज्य के महत्वपूर्ण पद पर बैठाकर उसे कार्यशाला में नौकरी प्रदान की। कहानी इस शिक्षा की ये कहानी है कि सच बोलने वाले की हमेशा जीत होती है और सच बोलने से नुकसान भी नहीं होता है। अगर दरबारियों की तरह फरियादी का पुत्र भी चुप रहता तो उसके पिता को सजा भोगनी पड़ती। साथ ही जो सबक राजा और दरबारी को मिला वो भी नहीं मिलता। एक व्यक्ति के सच बोलने से कई व्यक्तियों का लाभ होता है और समय पर बोलने से भी कोई व्यक्ति सजा से बच सकता है। तो इस कहानी से यही सबब लेना चाहिए कि हम सदैव सच बोलें और सही समय पे बोलें। राजा ने इस सत्य को स्वीकार किया, अपनी भूल को ठीक किया। उसी तरह हम सभी को अपनी गलती स्वीकार करनी चाहिए और अपनी भूल के लिए माफ़ी मांगनी चाहिए और समय पर अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें यही सबक मिलता है कि जब कभी कहीं पे अन्याय हो रहा हो और हमें पता है कि सच क्या है तो हमें सच के साथ खड़ा होना चाहिए और सही समय पर अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। तो दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं और अगर कहानी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारा सहयोग कर सकते हैं। तो आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद दोस्तों।